गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज वापस से आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही खूबसूरत सी काव्य यानी कि पोयम है जिसका नाम है Pujari tu Pachho Ja। पुजारी यानी उसको कहा जाता है जो मंदिर के अंदर भगवान की पूजा पाठ आरती उपासना करता है वो। तो फिर ये पुजारी को कहाँ वापस जाना है एंड कौन उसको वापस भेज रहा है? तो वापस भेजने का कार्य कर रहे हैं खुद भगवान, खुद ईश्वर। तो क्या प्रॉब्लम है वो हम इस पोएम के अंदर देखते हैं। Standard 11 and subject Gujarati, poem number 13 Pujari tu Pachho Ja, साहित्य का प्रकार है दैट इज ऊर्मी काव्य। तो क्या है इस काव्य के अंदर, उससे पहले हम कुछ जानकारी ले लेते हैं हमारे महान कवि कृष्णलाल सिद्धराणी जी के बारे में। उसके नाम के आगे सबसे पहले लिखा गया दैट इज कवि एंड नाट्यकार। सबसे बेहतरीन नाट्यकार के हिसाब से श्री कृष्ण जेठालाल सिद्धराणी का नाम पूरे विश्व के अंदर प्रसिद्ध है। वापस से यस, पूरे विश्व के अंदर प्रसिद्ध है क्योंकि अंतरराष्ट्रीय क्षेत्र के अंदर उसके किताब जो है वो इंग्लिश के अंदर ट्रांसलेट होके भी गए हैं। और वही कारण है कि ये जो है मृत्यु के बाद रणजीत राम सुवर्ण चंद्रक उसको एनायत किया गया है। जन्म हुआ है भावनगर जिला के उमराड़ा गांव में। रविंद्रनाथ टैगोर और गांधी के साथ कार्य करने वाले महान कवि, एक दांडी कूच यानी कि जब दांडी मार्च हुआ था उसके अंदर भी ये अपना कार्य किया था। आप देख सकते हो यहाँ पर उसके फोटोग्राफ्स है। अहमदाबाद की गुजरात विद्यापीठ के अंदर भी उसने काम किया। एंड कोडियो, पुनरापी, काव्य संग्रह, वडलो, मोरना, इंडा, पियो गोरी एंड पीड़ा पालाश, ये से उसके बेहतरीन नाटक में से एक है। जबकि आठ वार्ता है जिसके अंदर इंसान मिटा दूंगा, ये बहुत ही बेहतरीन नाटक में से एक माने जाते हैं। नाउ क्या कह रहे हैं यहाँ पर भगवान पंडित जी को? मनुष्य है सिर्फ दिखावा करने में ज्यादा बिलीव करता है, वो बाह्य आडंबर उसके पीछे ज्यादा भागता है, भगवान को मनाने से ज्यादा भगवान को दिखाना चाहता है। भगवान को यही कहना चाहता है कि मैंने तुम्हें बनाया जबकि ईश्वर ने हमें बनाया है। तो यही बात को यहाँ पर हमें बताया गया है। क्या कहते हैं इस काव्य के अंदर कि घंटना नादे, नाद का मतलब होता है आवाज, घंट मतलब होता है बेल। जो मंदिर के अंदर जैसे हम प्रवेश करते तो वहां पर बड़े से बेल होते हैं। अगर आप एक क्षण के लिए, थोड़े समय के लिए भी अगर आप वहां पर मंदिर में भगवान के स्थान पर बैठ जाओगे तो आपकी हालत सही में खराब हो जाएगी, क्योंकि कंटिन्यू आपके सर के ऊपर कोई बेल बजा रहा है, कोई पानी डाल रहा है, कोई ऑयल डाल रहा है, कोई दूध डाल रहा है, कोई कान में आके कुछ कह के जा रहा है, कोई अलग-अलग प्रकार के धूप दीप नैवेद्य इस तरह से चढ़ाते हैं कि आप खुद भी इरिटेट हो जाओगे।
तो यहाँ पर ईश्वर कंप्लेन कर रहे हैं कि हे पुजारी महोदय, जो ये पुजारी जी है उसको कह रहे हैं कि मुझे ये तुम्हारे जो घंट की आवाज़ है वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, उससे मेरे जो कान है वो फूटी जाए छे, फट रहा है, परेशान हो रहा हूँ। जो तुम ये धूप दीप कर रहे हो उससे मेरा श्वास रुंधाए रही हो छे। ये जो फूलों की माला है उसको दूर रख, क्योंकि उससे मेरा अंग जो है, मेरा शरीर है वो अभड़ छेट लगता है, मतलब वो अनटचेबिलिटी जैसा। आप कंटिन्यू आप फ्लावर लेके बैठोगे तो आपको भी अच्छा नहीं लगेगा। इवन भगवान ये भी कह रहे हैं कि मुझे नैवेद्य के अंदर फूल मिठाई वगैरह तुम दे रहे हो वो भी मुझे नहीं चाहिए। हे पुजारी, ये तुम्हारी सारी चीजें यानी कि बैल है, फूल माला है, धूप है, ये फ्लावर है, वो सब कुछ तू दूर लेके जा। हे पुजारी, तूने ये बड़ा सा महालय, महा प्लस आलय, महा का मतलब होता है बड़ा एंड आलय का मतलब होता है घर। ये महल जैसा बड़ा सा जो मंदिर है वो मुझे मंदिर नहीं लग रहा है, कोई बंधन लग रहा है। ये जो बड़ी बड़ी दीवारें हैं उसके अंदर लगे हुए पाषाण यानी पत्थर है, वो मुझे ऐसे लगते हैं जैसे मुझे जकड़ के बैठे हो। ये प्यार के चिन्ह नहीं है, ये बंधन के चिन्ह है, ऐसे भगवान पुजारी जी को कह रहे हैं। जैसे एरण, एरण मतलब होता है इसको जहां पर जो हथौड़ा है उसका जो बेस नीचे की साइड में लगाया जाता है, इसको एरण कहते हैं। एरणनी साथे अफड़ावी अफड़ावी, जो हथौड़ा है, हथौड़ा मतलब हैमर, इसके द्वारा ये घंट बनाए जाते हैं। जो दिन रात काम करके जो मजदूर है वो अपनी नींद को तोड़कर मेरे लिए खूबसूरत से बैल है, मेरे लिए खूबसूरत से अगरबत्ती है, मेरे लिए खूबसूरत से मंदिर है, वो बनाते हैं। एक्चुअली पुजारी, इसमें तुम्हारा कोई भी कार्य नहीं है, सिर्फ तुम्हारा कार्य है मेरी आरती उतारना, पूजा पाठ करना, तो तुम्हारा हक नहीं है। एक्चुअली भगवान कहते हैं अगर मेरे कोई सच्चे भक्त है तो काम करने वाले लोग, यानी कि वो मजदूर लोग, वो पशुपालक लोग, वो खेती में काम करने वाले खेडूत, वही मेरे सच्चे पुजारी है। इसलिए भगवान जी कह रहे हैं कि हे पुजारी, तू पाछो जा, तू सही पूजा नहीं कर रहा है, तू तो सिर्फ एक पोस्टमैन की तरह है, उसके द्वारा दिया गया सारा कार्य मेरे तक पहुंचाता है, पर फिर भी तुम्हारा ज्यादा हक बनता है एंड उन लोगों को कुछ नहीं मिल रहा है। आगे बताया गया है कि जो ये मंदिर के जो द्वार है वो कंजस्टेड है, साकड़ा बना दिया है, जिसके अंदर बस पुजारी तू ही प्रवेश कर रहा है। मेरे जो सच्चे भक्तगण है, जो मेहनत करने वाले लोग हैं, वो नहीं आ पा रहे हैं। ये मंदिर ऐसा लगता है कि पुजारी तूने अपने स्वार्थ के हिसाब से ही बनाया है। ये प्रेम का जो पत्थरा है, पत्थरा मतलब होता है पत्थर, इसमें प्यार नहीं है। हे पुजारी तू पाछो जा।
ये जो मंदिर है उसके अंदर मजदूर लोगों ने अपना खून पसीना बहाया है और वही खून पसीना बहा बहा कर ये मेरे लिए खूबसूरत से महालय महल मंदिर बनाया है। और ऐसे खून पसीने से बना हुआ मंदिर में मुझे नहीं रहना है, क्योंकि भगवान जी कह रहे हैं मैं तो हूँ इन सभी के हृदय के अंदर, जो कार्य करता है वो मुझे अच्छा लगता है, ऐसा भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है। इसलिए यहाँ पर पुजारी को कहा है कि तू थोड़ा तो शर्म कर, शर्मा शर्मा शर्मा, हे पुजारी तू थोड़ा तो शर्मा, पुजारी तू पाछो जा। सच्ची में अगर मेहनत करने वाले कोई भक्तगण है तो खेडूत है, जो मिट्टी के अंदर अपना पसीना है वो सर से लेकर पांव तक उतारता है और फिर मेरी पूजा करता है, वो मेरा सच्चा भक्त है। और इसलिए पुजारी जी को यहाँ पर भगवान जी कह रहे हैं तू पाछो जा। नाउ इसके अंदर जो दिए गए हैं short question answer, long answer and two line answer, साथ में ग्रामर। तो सबसे पहला है क्वेश्चन ये है कि ઈશ્વર પૂજારીને પાછો જવા શા માટે કહે છે, આ કાવ્યને આધારે સમજાવો। आपको इसको आंसर लिखना हो तो सबसे पहले इसको थ्री पार्ट में डिवाइड करिए। पहले इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा जिसके अंदर ऐसा लिखना है कि श्री कृष्ण જેઠાલાલ શ્રીધરાણી દ્વારા રચનાબદ્ધ કરવામાં આવેલ આ ઉર્મી કાવ્ય પૂજારી તું પાછો જામાં પૂજારીની સ્વાર્થવૃત્તિ અને મહેનત કરનારા મજૂરો વિશેની ખૂબ જ સુંદર રીતે વાત વર્ણન કરવામાં આવેલ છે। ये इंट्रोडक्शन आपको लिखना चाहिए एंड उसके बाद आपको ये आंसर लिखना है। क्या है आंसर? પૂજારી મંદિરમાં જઈને કાન ફૂટી જાય અથવા ફાટી જાય તેવો ઘંટ વગાડે છે, નંબર વન પોઈન્ટ. નંબર ટુ, શ્વાસ રૂંધાઈ જાય તેવો ધૂપ કરે છે. નંબર થ્રી, ફૂલમાળા ચડાવે છે જે ભગવાનને બિલકુલ પસંદ નથી. तीसरा, मंदिर के इतने बड़े बड़े महालय बनाते हैं जो भगवान को बंधन जैसा लगता है। एंड उसके बाद पत्थर की जो दीवारें हैं और उसके सांकड़े द्वार है वो भगवान को बिल्कुल पसंद नहीं है। ભગવાન કહેતે हैं કે ખરા અર્થમાં મજૂરો અને મજૂરી કરીને મંદિર અને આ મંદિરનો ઘંટ બનાવનાર એ મારા સાચા પૂજારી છે, એ સાચા ભક્ત છે। હે પૂજારી, તું તો માત્ર લાભ લેવા માટે મંદિરમાં આવે છે। આથી ઈશ્વર પૂજારીને પાછો જવાની વાત કહે છે। इस तरह से आपको आंसर लिखना चाहिए, ठीक है ना। दूसरा आंसर भी सिमिलर जैसा ही है, जो आपको थोड़ा सा अपडेट करना पड़ेगा। हमने इसको पॉइंट वाइज बनाया है। एंड तीसरा जो है that is the most important answer, ये आपको गारंटेड पूछा जाएगा इस काव्य के अंदर से, जो भी हमने यहाँ पर आपको पॉइंट वाइज बना के दिया है, आप इसको एक बार स्टडी करिएगा।
इसके बाद दो गया है that is two line answer. Two line answer के अंदर राइट हैंड साइड में या लेफ्ट हैंड साइड के अंदर आपको पहले कृति નું नाम, कृति का मतलब होता है पोयम या चैप्टर का नाम लिखना है, दैट इज Pujari tu Pachho Ja। फिर कर्तानु नाम उसमें लिखेंगे that is Shri Krishna Jethalal Sidhrani, and उसके बाद साहित्य प्रकार में लिखेंगे उर्मी काव्य। देन आपको आंसर लिखना है, हो सके तो पॉइंट वाइज आंसर लिखोगे तो ज़्यादा आपके मार्क्स स्कोर हो सकते हैं। वैसे पॉइंट वाइज नहीं लिखोगे, काफ़ी सारे स्कूल में मना किया जाता है, तो उस वक्त स्कूल के टीचर को हमेशा बातों को फॉलो करो। बाकी पॉइंट वाइज लिखने में से लुक भी अच्छा आता है एंड दूसरा इसके मार्क्स भी अच्छे स्कोर होते हैं। तो दैट इज टू लाइन आंसर है। नंबर वन, ઈશ્વર સાચી પૂજા કોને ગણાવે છે, શા માટે? તો ઈશ્વર સાચી પૂજા મજૂરી કરનારને ગણાવે છે, કેમ કે એ લોકો एरण यानी कि जो बेस होता है हैमर मारने का, उसके ऊपर मार मार के मस्त अच्छे से घंट यानी बेल बनाते हैं। रात दिन मजदूरी करते हैं, नींद वगैरह काम करते हैं। આથી ખરા અર્થમાં એ પૂજારી ગણાય એવું ઈશ્વર ભગવાનનું માનવું છે। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाम खाटी जनारा यानी कि अपना नाम आगे ले जाने वाले, काम नहीं करते, सिर्फ नाम ही रखते हैं, ऐसे लोगों के लिए ईश्वर ने कौन सा कटाक्ष यानी टॉन्ट लगाया है? तो कहते हैं ईश्वर के मंदिर माटे पथरा ले लेकर ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर, जैसे देरासर है, मंदिर है, गुरुद्वारा या मस्जिद या चर्च बनते हैं, तो वो कहाँ पर होते हैं? बड़े बड़े माउंटेन पे होते हैं। अब देखो वहां तक क्या पुजारी लेके जाता है? नहीं। वहां पर भक्तगण लेके जाते हैं? नहीं। वहां पर लेके जाते हैं वो मजदूर लोग जो बड़े बड़े पत्थरों का वहन कर कर यानी उठा उठा के लेके जाते हैं। वो अपना खून पसीना जो है वो एक कर लेते हैं। इसलिए भगवान कहते हैं कि खरा अर्थ में जो भक्त है वो मजूरी करने वाले लोग हैं, जबकि पुजारी वहां पर पूजा करके अपना बात, अपने इतिहास, अपने थोड़े से श्लोक बोलकर बस वो अपनी बातों को ही, अपने नाम को ही आगे ले जाते हैं। इस तरह से पुजारी को कहते हैं आप लोग तो नवरे लोग हो, सिर्फ अपना लाभ लेते हो और मंदिर में दौड़ आते हो, ऐसा भगवान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, ઈશ્વરની દ્રષ્ટિએ સાચો અર્ધ, અર્ધ का मतलब होता है પૂજા, સાચો ધૂપ કયો છે? ઈશ્વરની દ્રષ્ટિએ સાચો અર્થ છે જે મહેનત કરે છે તે. આખું શરીર મહેનત કરવા માટીવાળું થઈ જાય છે, જેના નાખૂન યાની કે નખની અંદર પણ अर्ध यानी कि માટી ભરેલી હોય છે, यानी भगवान को वो नाखून से लेकर सर के बाल तक यानी पसीने पसीने होकर भगवान को याद करते हैं, यानी कि अपना सच्चा कर्म करते हैं। तो भगवान के ऐसे भक्त पसंद है। પરસેવાથી રેબઝેબ થઈ જાય છે, જેમના ઘણમાં ઘંટનો નાદ સમજાય છે. ઘંટ બોલે તો હેમર, यहाँ पर हैमर है, ठीक है। અને ખરા અર્થમાં અર્ધ યાની પૂજા આપેલું ઈશ્વર ગણાવે છે, એને સાચો ધૂપ ગણાવે છે. નાઉ શોર્ટ આન્સર્સ है. ઈશ્વર પોતાના કાન ફૂટી ફૂટતા હોય એવું સાથી લાગે છે, કારણ કે ઘંટના નાદથી તેના કાન ફૂટે છે એવું ભગવાન કહે છે. ઈશ્વરને ભવ્ય મંદિર કેવું લાગે છે? તો બંધન જેવું લાગે છે. ઈશ્વર મંદિરની દિવાલ શાથી તોડી નાખવાનું કહે છે, કારણ કે મંદિરની દિવાલ તેને બંધન જેવું લાગે છે, એ તેને તોડી નાખવાનું કહે છે. મંદિરના દ્વાર કેવા બની ગયા थे? दैट इज સાંકડા. સાંકડા का मतलब होता है कंजस्टेड, छोटे छोटे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर समानार्थी शब्द है नाद मतलब आवाज, कान फुटवा, असह्य घोंघाट यानी नॉइज पॉल्यूशन होना। धूप मतलब होता है धूप सड़ी यानी उसके दूसरे सुगंधित द्रव्य। अंग बोले तो शरीर, श्वास रुंधाए जो श्वास लेने में तकलीफ होना। आभड़छेद अपवित्र जिसको इंग्लिश में कहेंगे अनटचेबिलिटी। नैवेद्य प्रसाद महालय मंदिर, वैसे महल को भी कहते हैं, महा प्लस आलय बड़ा सा घर है ना, पर यहाँ पर मंदिर के रिगार्डिंग बोला गया है, सो यहाँ पर मंदिर लिखना है। पाषाण पत्थर चिन्ह निशानी एरण, एरण मतलब तो बेज, અમુક આકારનું લોખંડનું ગચિયું જેના ઉપર સોની કે લુહાર, સોની બોલે તો ગોલ્ડસ્મિથ એન્ડ લુહાર બોલે તો બ્લેકસ્મિથ, પોતાના ઘરેણા या अपने औजार घड़ते हैं यानी कि बनाते हैं। અફાળ मतलब પછડાવું, नीचे गिर जाना। हथौड़ा मतलब बड़ा सा हैमर। સાંકડું यानी कि कंजस्टेड। કાજે यानी માટે, વહે मतलब વહન કરવું, ઉપાડવું, ઉચકવું। ખાટવું ફાયદો મેળવવો, અર્ધ यानी પૂજા એન્ડ ઘણમાં यानी कि મોટા ભારે હથોડો પછાડવાથી થતા અવાજમાં। यहाँ पर आपकी छोटी सी टेस्ट है, आप लिखिएगा जरूर, ठीक है। और नेक्स्ट जो है हमारी पोएम आने वाली है दैट इज विसामो, ये भी एक उर्मी काव्य है, दैट इज आपके लिए ही बनाई गई पोएम होगी। अगर आप चाहते हो इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं नीचे कमेंट्स दीजिएगा। नेक्स्ट पोएम के लिए कुछ आपको यूनिक चाहिए कमेंट्स दीजिएगा एंड आपको अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तब तक मुझे आज्ञा दीजिए, आपका दोस्त, आपका मित्र, आपका गुरु Mahendra Joshi. Thank you very much.